हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम CTET Paper-1 के लिए मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। ये जो क्वेश्चन है सीटेट एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो ये स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है 29,503 में 5 के स्थानीय मान तथा 32,071 में 7 के अंकित मान में अंतर है। तो देखिए, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए स्थानीय मान क्या होता है और अंकित मान क्या होता है। स्थानीय मान को हम इंग्लिश में बोलते हैं प्लेस वैल्यू, ठीक है। तो हमारे पास जो ये दे रखा है 29503, तो 5 का प्लेस वैल्यू क्या है, ये इकाई दहाई ये सैकड़ा, मतलब वन टेन हंड्रेड है। तो फाइव इंटू हंड्रेड करेंगे तो ये आ गया 500, ठीक है। और दूसरा जो नंबर दे रखा है 32071, अब इसमें बोला है 7 का अंकित मान, ठीक है। फेस वैल्यू, फेस वैल्यू जो है 7 की 7 ही होगी, ठीक है। तो हमें बोला है इन दोनों के बीच में अंतर क्या है, तो 500 में से अगर हम 7 घटा दें तो 493 जो है इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला है हमारे पास, एक रेलगाड़ी हैदराबाद से शुक्रवार को 13:15 पर चली और शनिवार को बंगलूर समय 7:30 पर पहुंची, यात्रा में लगा समय था। तो देखिए, शुक्रवार फ्राइडे जो है वो तेरह बज के पंद्रह मिनट पे चली और ये पहुंची कब है, ये शनिवार को, ये शुक्रवार को थी और ये शनिवार सैटरडे, सैटरडे पहुंची 7:30 पे। तो देखिए यहाँ पर जो फ्राइडे है 24 घंटे में से अगर मैं 13 घंटे 15 मिनट घटा दूं तो कितने होंगे, देखिए 0 में से नहीं जा सकते तो हम यहाँ से 1 घंटा ले लेंगे तो ये हमारा 23 हो जाएगा और ये 60 मिनट हो जाएंगे। 60 में से 15 गए 45 हो गया और 23 में से 13 गए 10 हो गया। तो ये जो 10 घंटे 45 मिनट है ये तो फ्राइडे के हो गए, ठीक है, ये फ्राइडे शुक्रवार के हो गए। और सैटरडे ये पहुंची है सुबह सात बज के तीस मिनट पे, तो ये 7 घंटे 30 मिनट ही हो गए। तो 10 45 और 7 30 इनको ऐड करेंगे ये 17 75। अब देखिए सत-, 75 मिनट है, इसको घंटे में हटाएंगे तो 60 हटाएंगे तो ये हो जाएगा 18 घंटे और 15 मिनट। तो 18 घंटे 15 मिनट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी आयत की लंबाई 80 सेंटीमीटर परिधि वाले एक वर्ग की भुजा की दुगनी है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बोला है 80 सेंटीमीटर परिधि परिमाप, मतलब इसका जो पेरीमीटर है स्क्वायर का वो 80 सेंटीमीटर है, ठीक है। इसका जो पेरीमीटर है जिसको हम परिमाप बोलते हैं वो 80 सेंटीमीटर है, तो इसकी जो सारी साइड होगी वो 20-20 सेंटीमीटर की हो जाएगी। ठीक है, अब ये बोला कि आयत है, रेक्टेंगल है, इसकी जो लंबाई है 80 सेंटीमीटर परिमाप वाले एक वर्ग की भुजा की दुगनी है, तो लंबाई इसकी 20 थी तो ये 40 हो जाएगी। यदि आयत की जो चौड़ाई है वो 20 सेंटीमीटर है तो आयत का क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर में कितना, सेंटीमीटर स्क्वायर में वर्ग के क्षेत्रफल से कितना अधिक है। तो इसका जो एरिया निकालेंगे स्क्वायर का, तो इसका होता है ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, चार सौ सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। और रेक्टेंगल का एरिया निकालेंगे तो होता है एल इंटू बी, जो कि होगा चालीस गुना बीस, आठ सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये कितना अधिक है, 800 और 400 में 400 का डिफरेंस है, तो 400 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है फलों के मूल्य प्रति किलो नीचे दिए गए हैं। ठीक है, यहाँ पर मूल्य दिए गए हैं। रेशमा ने साढ़े चार किलो तरबूज खरीदा, तो देखिए एक किलो जो है तरबूज कितने का है, अठारह रुपये पचास पैसे का। तो साढ़े चार किलो कितने होंगे, तो साढ़े चार किलो को अगर हम लिखें चार से एक बटे दो को लिखें तो ये जाएगा नौ बटे दो किलोग्राम। तो ये कितना हो जाएगा, अठारह पॉइंट पाँच ज़ीरो को हम गुना करेंगे नाइन बाई टू से, तो दो से काटा ये हमारा हो जाएगा नौ, दो और पाँच, तो नौ पंजे पंद्रह, नौ पंजे पैंतालीस हो गया, चार हासिल, नौ दूनी अठारह, उन्नीस बीस, दो बाईस, इक्यासी और एट्टी थ्री पॉइंट आ गया बीच में, तो eighty three point two five rupees का उसने तरबूज खरीदा। एक किलो और 200 ग्राम चेरी खरीदी। ठीक है, चेरी जो है बहत्तर रुपये किलो है, तो एक किलो और 200 ग्राम, तो एक किलो तो हमारे पास जो है कितने की होगी, बहत्तर की। अब 200 ग्राम कैसे निकालेंगे, 200 बटे में एक हज़ार गुना बहत्तर, तो इसको काटेंगे, एक बटे पाँच आया, पाँच से काटा तो ये हो जाएगा पाँच एकम पाँच, दो गया पाँच चौक बीस और पाँच चौक बीस, तो दोनों को ऐड कर देंगे तो ये जो आया हमारा एट्टी सिक्स पॉइंट फोर रुपीज़ का, इतने का तो हो गया हमारे पास चेरी। और आगे बोला है ढाई सौ ग्राम उसने अंगूर खरीदे। ठीक है, ढाई सौ ग्राम अंगूर जो है एक किलो एक सौ बीस पॉइंट छः के हैं, तो ढाई सौ ग्राम जो हो गए एक बटे चार जो है गुना कर देंगे हम एक सौ बीस पॉइंट छः से, तो इसको काटा चार तीन बारह, ज़ीरो, चार एक कम चार, चार पंजे बीस, तो चे ये जो अंगूर है वो तीस पॉइंट पंद्रह के खरीद लिए, वन फाइव के। अब one three by four kilo सेब खरीदे, तो इसको करें चार और तीन सात, सात बट्टे चार गुना सेब जो है सेवन एट पॉइंट फोर का है, तो इसको कैंसिल करा, चार एकम चार, तीन गया चार निम छत्तीस, दो गया चार छः चौबीस, ठीक है, तो इतने में ये हो गया। अब इसको सात से गुना करेंगे तो कितना आएगा, सात छः बयालीस का दो, चार हासिल, सात नहीं तिरसठ, सड़सठ, सात हो गया छः, सात और छः तेरह, तो ये हो जाएगा हमारा कितना, 137.2। अब उसने बोला है कि कितने रुपए वापस किए, 500 का नोट दिया, पहले टोटल कर लेते हैं। तो टोटल करेंगे तो हमारे पास जो आएगा 83.25 और ये आ गया हमारा 86.40, अगला है 30.15 और लास्ट था हमारा लास्ट था हमारा 137.20। इसको ऐड कर देते हैं, दस का ज़ीरो एक हासिल, आठ एक नौ दस का ज़ीरो एक और हासिल, दस सत्रह का सात एक हासिल, सोलह और छः बाईस और एक तेईस का तीन दो हासिल और ये तीन, तो तीन सौ सैंतीस रुपये। तो पाँच सौ रुपये दिए, थ्री थ्री सेवन का ख़रीदा तो थ्री नौ में से गए छः और एक वन सिक्सटी थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, अब यहाँ पर बोला गया है कि अगर हम 12,112 को 11 से और 13,223 को 13 से भाग देने पर प्राप्त शेष फलों का योग बताना है क्या होगा। तो इसको भाग करके देख लेते हैं। तो one two one one two को हम 11 से करेंगे, ग्यारह एकम ग्यारह हो गया, माइनस किया तो ग्यारह एकम ग्यारह, फिर अगला नंबर उतारेंगे एक, तो एक तो होता नहीं तो ज़ीरो लगा के एक और नंबर उतारा दो, ग्यारह एकम ग्यारह, तो यहाँ पर तो हमारा एक शेषफल बचा। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इसको तेरह से डिवाइड करते हैं, तो one three two two three, तो तेरह से करा तेरह एकम तेरह हो गया ज़ीरो, फिर दो तो होता नहीं है तो एक ज़ीरो लगा, फिर एक और दो उतारा, तेरह एकम तेरह, सात तीन नौ और ये तीन उतारा, तेरह सत्ते इक्यानवे, माइनस किया दो, यहाँ इसका शेषफल दो बचा है, यहाँ एक बचा है। तो बोला क्या दोनों का योग, तो दोनों का योग वन प्लस टू थ्री। अगला है, हमें बोला है कि तीस, छत्तीस और बयालीस के सबसे छोटे सार्वगुणज तथा सबसे बड़े सार्वगुणज का गुणनफल क्या है। तो यहाँ पर बोला है इन दोनों तीनों के एचसीएफ और एलसीएम का गुणनफल बताना है क्या होगा। अगर हम इस तीनों का एचसीएफ निकालें, तीस, छत्तीस और बयालीस का, तो एचसीएफ कैसे निकालेंगे? अगर मैं तीनों के प्राइम फैक्टर निकालूं, तीस से करा दो से करा पंद्रह, तीन से करा पाँच, पाँच से करा एक हो जाएगा। ठीक है, ये इसके फैक्टर हो गए। छत्तीस के निकालते हैं, दो से करा अठारह, फिर नौ, तीन, तीन, एक, बयालीस से करा दो से करा इक्कीस, तीन से करा सात, फिर सात से करा एक। अब तीनों में कॉमन क्या है, दो कॉमन है और एक तीन भी कॉमन है, ठीक है। तो जो एच सी एफ होगा इनका मल्टीपल होगा दो गुना तीन बराबर छः, तो एच सी एफ तो छः हो गया। अब एल सी एम निकाल लेते हैं, तीस छत्तीस बयालीस, दो से करा पंद्रह अठारह इक्कीस, फिर दो से करा पंद्रह नौ इक्कीस, तीन से करा पाँच तीन सात, ठीक है। तो यहाँ पर जो है थ्री से करा फाइव वन सेवन, फिर फाइव से करा वन वन सेवन और फिर सेवन से करा। तो इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ये तो हो गया हमारा दो पंजे दस, ठीक है, और ये हो जाएगा हमारे पास नौ और ये हो जाएगा चौदह, चौदह निम एक सौ चौबीस, एक चौदह निम एक सौ छब्बीस गुना दस एक सौ साठ, ये एलसीएम हो गया। और इन दोनों का मल्टीप्लाई बताना है क्या होगा, तो बारह सौ साठ गुना छः, ज़ीरो छः छः छत्तीस, तीन हासिल, छः दूनी बारह और तीन पंद्रह, एक हासिल, छः और एक सात, सात हज़ार पाँच सौ साठ इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह दिनों में मिनटों की संख्या बराबर है निम्न में से किसके सेकंडों की संख्या के। तो यहाँ पर पंद्रह दिन, पंद्रह दिनों में कितने मिनट है पहले वो निकाल लेते हैं। तो पंद्रह दिनों में अगर मैं घंटे निकालूँ तो चौबीस होते हैं और इसको अगर हम मिनट में चेंज करें तो गुना हमें साठ से करना पड़ेगा, ठीक है, ये हो गया। अब अगर मैं इन सबको सेकंड में चेंज करके देखूँ तो छः घंटे को अगर मिनट में करूँ तो साठ से करना पड़ेगा और इसको सेकंड में करना है तो एक और बार साठ से। ऐसे ही आठ को मिनट में करने के लिए साठ से और सेकंड में करने के लिए दोबारा साठ से, ऐसी चार को भी साठ से और साठ से, और ऐसी पाँच को भी साठ से और साठ से, ठीक है। अब देखिए इसको अगर मैं इसी के फॉर्म में लिखूं तो पंद्रह गुना साठ को साठ बनाने के लिए किससे करना पड़ेगा, चार से, तो चौबीस के फैक्टर करूँगा चार गुना छः गुना साठ, तो यहाँ पर ये तो साठ हो जाएंगे, ठीक है। तो sixty into six into sixty, तो ऑप्शन में देखिए किसके इक्वल आ रहा है, ये आ रहा है ऑप्शन नंबर फर्स्ट के। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है दस हज़ार प्लस दस सौ प्लस दस इकाई बराबर है दस हज़ार, तो यहाँ पर है दस हज़ार, तो ये हमारा गया दस हज़ार, ठीक है, ये दस हज़ार हो गया, और प्लस दस सौ, तो दस गुना सौ कर देंगे, प्लस दस इकाई दस गुना एक, तो ये दस हज़ार प्लस एक हज़ार प्लस दस, तो तो इन तीनों को अगर हम ऐड करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा ग्यारह हज़ार दस का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो ये थे हमारे पेपर वन के लिए मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.